Guys, please subscribe IAS with Ojaank Sir and please press the bell icon to never miss an update.
शुरू करते हैं हम अपनी यात्रा आज। ओरिएंटेशन सेमिनार। ओरिएंटेशन सेमिनार में आप सभी लोगों का पहली बात स्वागत है और हम यहाँ से शुरू करते हैं। ओरिएंटेशन का मतलब क्या होता है? जब भी कोई बहुत लंबी यात्रा होती है तो डेफिनेटली हमें जो है वो अपनी एनर्जी के साथ साथ हमें डायरेक्शन भी पता होना चाहिए। कुछ चीजें ऐसी होती हैं, आप लोग इस समय देश की सबसे लंबी यात्रा में शामिल हो चुके हो, सबसे लंबी यात्रा, ये एक साल, दो साल, तीन साल, इसमें कोई समय निर्धारित नहीं होता है। चलिए हम इसी वर्ड जर्नी से अपनी बात को शुरू करते हैं। जर्नी कैसे होती है? यात्रा। आज मैं यात्रा से ही इस शब्द के साथ ही आपकी पूरे रोड मैप को बना देता हूँ, हमें कब कब और क्या क्या करना है। चलिए, आप किसी भी ड्रीम डेस्टिनेशन पे पहुँचना चाहते हैं, कुछ भी आपका ड्रीम डेस्टिनेशन है, कहीं पहाड़ी इलाके में जाना चाहते हैं, स्विट्जरलैंड जाना चाहते हैं, प्राग जाना चाहते हैं, इंडिया में कहीं जाना चाहते हैं, एक बड़ी लंबी यात्रा है आपकी, ठीक है, एक बहुत लंबी यात्रा है। तमाम इसमें पॉइंट एक्स, आप यहाँ पर हैं आज और आप यहाँ वाई पर पहुँचना चाहते हैं, राइट। अब जरा एक रिलैक्स माइंड से सोचने की कोशिश करिए, मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। यात्रा जब आप करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आप एक इंडिविजुअल के रूप में क्या सोचते हैं, आपके दिमाग में थिंकिंग क्या आती है? घर से निकल पड़ते हैं, जो बस मिली पकड़ के निकल जाते हैं। सबसे पहले आप ये डिसाइड करते हैं मुझे कहाँ जाना है, where I want to go, मुझे कहाँ जाना है, ठीक है। वेयर क्वेश्चन को आप बात करते हैं, ठीक है, अपनी अपनी चॉइस हो सकती है। किसी को पहाड़ी इलाके में जाना है, किसी को रेगिस्तान देखना है, किसी को धार्मिक स्थल देखने हैं, अपने हिसाब से सबकी चॉइस अलग हो सकती है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन होता है वो मुझे कहाँ जाना है। जब आप क्वेश्चन पूछते हैं कहाँ जाना है, तो मैं इसको कहता हूँ UPSC में गोल सेटिंग। UPSC के टर्म्स में मैं यहाँ बात करूँगा, आपकी लाइफ के टर्म में UPSC में इसको हम लोग बोलते हैं गोल सेट करना। आपने गोल सेट किया, ठीक है, लेकिन ये बहुत छोटा सेगमेंट होता है। इसके बाद आप जब कहाँ जाने का सोचते हैं, चलिए भाई इस बार जो है मुझे कश्मीर घूम के आना है, इस बार मुझे हिमाचल घूम कर आना है, या मुझे स्विट्जरलैंड जाना है। इसके बाद आप अगला क्वेश्चन पूछते हैं, मुझे कैसे जाना है, मुझे कैसे जाना है। अब कैसे में आप कई चीजों को इनपुट देते हैं, ठीक है भाई, हो सकता है कि मैं किसी फ्रेंड के साथ जाऊँ, हो सकता है बस से जाऊँ, हो सकता है ट्रेन से जाऊँ, या हो सकता है मैं फ्लाइट के साथ। अपनी अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से आप डिफरेंट मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन देखते हैं। इसके बाद आप क्या करते हैं, इसके बाद अपनी इस पूरी यात्रा को यानी एक्स से वाई तक जाने के लिए आप क्या करते हैं, पूरी चीज प्लान करते हैं। प्लान करने में आप अपना बजट बनाते हैं कि भाई मेरे पास खर्च करने के लिए कितने पैसे हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप देखते हैं कि मैं कहाँ स्टे करूँगा, मेरा होटल कौन सा होगा, वो मेरी पॉकेट में आ रहा है या नहीं आ रहा है, या चलते चले जाते हैं रास्ते में कहीं भी सराय मिलती जाएगी हम उसी में सो जाएँगे, अगले दिन <clears throat> झोला बस्ता उठा के फिर हम निकल लेंगे, ऐसा कुछ करते हैं।
आप प्रॉपरली प्लान करते हैं ना। इसके बाद आप अपनी यात्रा को जो है सबसे पहले आप बैठकर इन चीजों को, कहां जाना है मुझे, कैसे जाना है और मुझे क्या अपना बजट तय करना है, किन लोगों की मदद लेनी है। मान लीजिए दस दोस्त जा रहे हैं तो मैं भी क्या करूंगा, उनके साथ निकल लूंगा। कोई कार से जा रहा है तो मैं कार से भी उनके साथ चला जाऊंगा, शेयरिंग हो जाएगी। या कुछ जो है किसी ने ट्रेन बुक कराई है तो ट्रेन के साथ मैं भी चला जाऊंगा। आप क्या करते हो, अपनी सिचुएशन के हिसाब से जो आपको बेस्ट फिजिबल सेगमेंट होता है उसके हिसाब से आप प्लानिंग करते हो। इसी को हम लोग कहते हैं प्लानिंग। गोल और प्लानिंग में जो सबसे बड़ा अंतर होता है, गोल एंड पॉइंट को डिसाइड करता है, मुझे कहां जाना है, कहां जाना है, मुझे वाई पहुंचना है, ठीक है। लेकिन जो प्लानिंग होता है वो माइन्यूट स्केल पे की जाती है। माइन्यूट स्केल में मैं यहां कैसे पहुंचूंगा, मेरे पास रिसोर्सेज क्या होंगे, मुझे टीचर की मदद लेनी है, सेल्फ स्टडी करनी है, मुझे बुक्स कौन सी लेनी है, मुझे कितने घंटे पढ़ाई करना है, मेरे पास अभी क्या आउटपुट है और क्या इनपुट है। मान लीजिए आप अगर कहीं जा रहे हैं, आपकी जेब में दस हजार रुपए पड़े हैं, लेकिन यात्रा का खर्च पंद्रह हजार रुपए है, तो आप पांच हजार किसी से बोरो करते हैं कि नहीं कि मैं आने के बाद आपको दे दूंगा, ऐसा ही कुछ होता है। या आप ये सोचते हैं कि दस हजार रुपए मैंने बजट बनाया है, लेकिन हो सकता है कि यात्रा में कोई आकस्मिक खर्चा पड़ जाए और मुझे हो सकता है कि उसमें बारह हजार रुपए खर्च करना पड़ जाए, तो मैं क्या करूंगा, कुछ एक्स्ट्रा पैसे भी अरेंज करके चलूंगा। जब आप ये अपनी लाइफ में करते हैं तो UPSC में भी आपको बेसिकली यही चीजों की जरूरत पड़ती है, ठीक है। आपको जो है कुछ आपको प्लानिंग करके रखना पड़ेगा कि मुझे क्या-क्या और कैसे कैसे करना है। मैंने एक चीज अपने अनुभव से देखा है कि नियरली मोर देन 70% स्टूडेंट जो होते हैं वो प्लानिंग नहीं करते हैं, गोल सेटिंग करते हैं कि मुझे UPSC करना है, मुझे 2020 में या 21 में मुझे जो है वो ias करना है या 22 में मुझे ias करना है। लेकिन इसके बाद वो गोल सेट करने के बाद, यानी कि मुझे कहां जाना है, बाकी प्रोसेस वो बंद कर देते हैं, वो बाकी प्रोसेस बंद कर देते हैं और यही सबसे बड़ी गलती हो जाती है। जैसे ही आप पहला प्रोसेस सेट करेंगे, मुझे UPSC क्रैक करना है, मुझे जो है सिविल सर्विसेज में जाना है, इसके बाद ही आपका काम शुरू होता है। यानी अब आप कैसे जाएंगे, बजटिंग आपकी क्या होगी, आपके रिसोर्सेज कौन होंगे, कौन आपके साथी होंगे, कौन से आपके संसाधन होंगे। अगर बस से मुझे यात्रा करनी है, ट्रेन से मुझे यात्रा करनी है, तो यहां पर भी मुझे कोचिंग की सहारा लेना है, सेल्फ स्टडी करनी है, घर में कोई गाइडेंस है, कोई सिविल सर्वेंट है जो मेरी मदद कर सकता है, ठीक है। उसके बाद आप माइन्यूटली इसको क्या करते हो, आगे देखते हो। अब जब आप यात्रा करने जा रहे हो, लंबी यात्रा है, ठीक है, तो आपको क्या होता है बीच में भाई मुझे एक दिन रुकना भी है, होटल चाहिए होता है मुझे, तो आपको ये सब भी पता होना चाहिए कि मेरा खर्चा कैसे होगा, मुझे कहां स्टे करना है। और आप क्या करते हो, माइन्यूट स्केल पे प्लानिंग करते हो। प्लानिंग में भी आप जो है वो कई तरह की प्लानिंग करते हो, ऐसा नहीं करते हो कि सीधे यहां पहुंच के ही मैं प्लानिंग करूंगा, ठीक है। अगर मान लीजिए चार या पांच दिन की यात्रा है तो आप डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट पे रुकना पसंद करोगे कि नहीं करोगे? फिर वहां पर क्या होता है, जब आप यहां स्टे करोगे, मान लीजिए चौबीस घंटे का स्टे है, तो क्यों ना चौबीस घंटे में अपने टाइम का यूटिलाइजेशन करते हुए मैं कुछ आसपास की चीजें घुमाऊं, होता है कि नहीं होता है? तो यहाँ पर भी एक्चुअली में यात्रा में यही चीज होती है। तो आप क्या करते हो, प्लानिंग करते हो, और प्लानिंग आपकी जितनी स्ट्रेटेजिक होगी और माइन्यूट होगी उतना ही ज्यादा जो है आपको बेनिफिट मिलेगा। जितनी सूक्ष्म स्तर पर आप प्लानिंग कर सकते हो, मुझे कौन सी बुक्स को अडॉप्ट करना है, मुझे किस टीचर के साथ अपनी पढ़ाई करनी है, मेरी फ्रेंड सर्किल में कौन-कौन लोग होंगे, मेरी दिनचर्या यानी कि मेरा जो डे शेड्यूल है वो कैसा होगा, ये आपकी प्लानिंग का हिस्सा है। ये प्री प्लान किया जाता है। ऐसा नहीं होगा चलिए भाई हम एक बार पढ़ाई शुरू कर देते हैं, अब इसके बाद हम टाइम टेबल बाद में बनाएँगे। आपको ये प्री प्लान करना पड़ेगा। जितना अच्छा ही आपकी प्री प्लानिंग होगी उतना ही चीजें आपके लिए आसान होंगी। अच्छा, आपने सब कुछ कर लिया, लेकिन यात्रा की शुरुआत कैसे होती है?